कहा जाता है कि मनुष्य योनी सभी योनियों में श्रेष्ट है, उत्तम है, क्यों? चुकि वो बाते कर सकता है, विचार कर सकता है, या वो अविश्कार कर सकता है, अध्भुद्यंत्र बना सकता है? नहीं, चुकि मनुष्य के भीतर करुणा, चेतना और सदभाववास करते हैं सामान्य था हर प्राणी योनियों की चार उद्देश्य होते हैं सोना, अपनी भूख मिटाना, अपना शेत्र बनाना और संतान की उत्पत्ती करना किन्तु मनुष्य योनी श्रेष्ट इसलिए है, चुकि अपनी भूख मिटाने के साथ साथ वो प्रयास करता है कि औरों की भूख भी मिटे सब लोग मिल जुल कर विकास करें, वो समिष्ठी के लिए सोचता है अपने आप चरना तो पशु की प्रविर्थी होती है परंतु दूसरे के लिए स्वयम का बलिदान कर देना, दूसरे के दुख को समझने की करुणा यही प्रविर्थी एक मनुष्य को भिन्न बनाती है जिस दिन मनुष्य के भीतर करुणा लुप्त हो जाएगी उस दिन वो मनश्य सामान ने पशू बन कर रह जाएगा